हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम राकेश वर्मा और मेरे यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के वीडियो में फिर सीखेंगे लाभ हानि पर आधारित सवाल टाइप 15 और 16। दोस्तों, इस वीडियो के पहले वीडियोस में हम लाभ हानि पर आधारित टाइप 1 से लेकर 14 तक सभी टाइप देख चुके हैं। तो आज हम जानेंगे 15 और 16। तो देखिए टाइप 15 में किस तरीके से रहेंगे प्रश्न। प्रश्न इस तरह पर रहेगा कि यदि हमें उस प्रश्न में क्रमिक बट्टे दिए हों एम प्रतिशत और एन प्रतिशत और उसका समतुल्य बट्टा निकालना है तो वह हम किस तरीके से निकालेंगे। तो उसके लिए आपको ये फॉर्मूला या ट्रिक समझें, इसको इसको याद रखना है। हमें क्रमिक बट्टे दिए रहेंगे एम और एन प्रतिशत, तो हमें जो बट्टे दिए हैं क्रमिक उनको पहले जोड़ना है और फिर माइनस करके उन दोनों का गुणा करके बटे में 100 कर देना है, तो आपका समतुल्य बट्टा निकल आएगा। चलिए देखते हैं प्रश्न करके। जैसे हमें दिया है कि 20 प्रतिशत तथा 10 प्रतिशत क्रमित बट्टे के समतुल्य बट्टा क्या होगा। तो यहाँ पर देखिए m हो गया हमारा 20, n हो गया हमारा 10। आप इसको याद रखिए, पहले हमें इन दोनों को जोड़ना है तो इनको आप जोड़ लीजिए, फिर माइनस लगाना है, फिर इन दोनों का आपस में गुणा कर देना है और बटे में आपको 100 कर देना है, आपका आंसर आ जाएगा। चलिए जल्द से हल कर देते हैं। 20 और 10 हो जाएगा 30, इसमें माइनस बीस और गुणा होगा 10 का, तो ये हो जाएगा 200 और बटे में हो रहेगा 100। अब क्या हो जाएगा 30 माइनस, ये देखिए 100 से 200 कट जाएगा दो बार, यहाँ आपका आंसर आ जाएगा 30 में से जब दो घटेंगे तो हो जाएगा 28 प्रतिशत, ये होगा आपका समतुल्य बट्टा आंसर। एक और सवाल कर लेते हैं। 35 प्रतिशत तथा 15 प्रतिशत क्रमिक बट्टे के समतुल्य बट्टा क्या होगा। तो इसके समतुल्य क्या होगा, यहाँ m हमें मिल गया 35, n बराबर हो गया 15। आप इस ट्रिक का इस्तेमाल कीजिए, पहले इन दोनों को जोड़ना है तो 35 को जोड़िए 15 में और इसमें घटाना है, फिर इन दोनों का गुणा करना है, 35 का गुणा 15 में और बटे 100। 35 और 15 हो जाएगा 50, माइनस 15 का गुणा 35 में होगा तो क्या आएगा, 15 का गुणा पहले करेंगे 5 में, 15 का 5 में होगा तो होगा 75, 75 का हो जाएगा 5, हासिल के यहाँ 7 आ जाएगी, 15 तीन हो जाएगा 45, 45 और 7 हो जाएगा 52, और बटे में हो जाएगा 100। आप इसको हल करेंगे, 100 से कट जाएगा 525, तो आएगा पाँच दशमलव दो पाँच, और जब इसको हल करेंगे 50 में से जब पाँच दशमलव दो पाँच घटेगा तो आपको हो जाएगा चवालीस दशमलव सात पाँच प्रतिशत, ये आपका आंसर होगा। आप घटा के दे लीजिए, यही आंसर आएगा। चलिए अब जानते हैं टाइप 16।
देखिए टाइप 16 में किस तरीके से सवाल रहेगा। यदि कोई वस्तु का अंकित मूल्य x है तथा वह m प्रतिशत और n प्रतिशत के क्रमिक बट्टे पर उपलब्ध हो तो उसका खरीद मूल्य क्या होगा। जब हम इस तरीके से सवाल आएंगे तो खरीद मूल्य के लिए ट्रिक रहेगी कि जो हमें अंकित मूल्य दिया है वह लिखना है और उसमें गुणा करेंगे 100 माइनस एम, जो m प्रतिशत दिया है उसको घटाएंगे बटे में 100, फिर गुणा रहेगा, फिर जो n प्रतिशत दिया है क्रम से उसको 100 माइनस एन करेंगे और बटे 100। इस तरीके से आप इसका खरीद मूल्य निकालेंगे। चलिए प्रश्न करते हैं। जैसे हमें प्रश्न में दिया है कि सवाल में दिया है एक पंखे का अंकित मूल्य आठ सौ रुपये है तथा यह दस प्रतिशत और पाँच प्रतिशत के क्रमिक बटे पर उपलब्ध है, तो कोई ग्राहक इसे कितने रुपए में खरीदेगा। तो इस खरीद इसका जो खरीद मूल्य होगा, तो यहाँ पे देखिए हमें x मिल गया आठ सौ, m मिल गया दस और n मिल गया पाँच। अब चलिए इसको हल करेंगे। पहले लेना है x, तो ये हो जाएगा आठ सौ, इसमें आपको गुणा करना है हंड्रेड माइनस एम मतलब दस, बटे में ये सौ हो जाएगा, फिर गुणा होगा हंड्रेड माइनस एन मतलब पाँच और फिर बटे में हंड्रेड। हल करेंगे तो क्या आ जाएगा, आठ सौ गुणा सौ में से दस घटेगा तो नब्बे बटे सौ, पाँच घटेगा तो पंचानवे बटे सौ। अब इसको हल करेंगे तो क्या आएगा, ये देखिए दो शून्य से दो शून्य कट जाएंगे, एक शून्य से एक शून्य ये कट जाएगा, दो से एक कट जाएगा, दो चौके आठ और ये दो पंचे दस, और पाँच से ये कट जाएगा पंचानवे, पाँच एकम पाँच और पाँच नौ पैंतालीस। तो यहाँ क्या बचा आपका, चार का गुणा नौ और गुणा उन्नीस। इसको हल करेंगे तो क्या होगा, नौ चौके होगा छत्तीस और गुणा हो जाएगा उन्नीस। तो छत्तीस और उन्नीस का गुणा हम यहाँ ट्रिक से करेंगे। ट्रिक क्या है इसकी, पहले छत्तीस लीजिए फिर उन्नीस, ऐसे इस तरीके से लिख के गुणा कीजिए। नौ ही छः हुआ चौवन, चौवन का आ जाएगा चार, हासिल की पाँच, फिर इनका आपस में तिर्यक गुणा करके जोड़ते हैं तो नौ त्री हो गया सत्ताईस और छः एकम छः, इनको जोड़ना है, फिर इस हासिल को भी जोड़ेंगे, क्या आएगा सत्ताईस से हो जाएगा अट्ठाईस उनतीस तीस इकतीस बत्तीस तैंतीस, तैंतीस हो जाएगा। तैंतीस में हम जोड़ देंगे पाँच, तैंतीस और पाँच कितना हो जाएगा अड़तीस, अड़तीस का क्या हो जाएगा यहाँ पर आठ और हासिल किया जाएगी तीन, फिर ये जुड़ेगा तीन एकम तीन और ये बचा तीन, तीन और तीन हो जाएगा छः, तो ये हो गया छः सौ चौरासी। तो छः सौ चौरासी इसका होगा रुपए खरीद मूल्य। आप इस तरीके से हल कर सकते हैं। चलिए एक सवाल और करते हैं।
एक टेलीविज़न का अंकित मूल्य बीस हज़ार रुपये है तथा वह बारह प्रतिशत और आठ प्रतिशत के क्रमिक बट्टे पर उपलब्ध है। कोई ग्राहक इसे कितने रुपए में खरीदेगा? तो देखिए इसका हल। यहाँ पर देखिए आपको एक्स मिल गया है बीस हज़ार और यहाँ पर एम हो गया बारह और एन हो गया आठ। हल करेंगे बीस हज़ार गुणा सौ में से घटेगा एम बारह बटे सौ, फिर गुणा, फिर घटेगा एन मतलब आठ और फिर बटे सौ। ये देखिए क्या है, इसको जल्द से हल करते हैं। बारह घटेगा तो हो जाएगा अट्ठासी बटे सौ गुणा, ये घटेगा आठ तो हो जाएगा बानवे बटे सौ। चलिए इसको हल करेंगे तो क्या आ जाएगा, देखिए ये दो शून्य से दो शून्य कट जाएंगे और ये वाले दो शून्य से ये दो शून्य गुणा हो जाएगा आपस में, दो का गुणा अट्ठासी गुणा बानवे, दो का गुणा अट्ठासी में करेंगे तो आठ दूनी सोलह हासिल किया जाएगी एक, आठ दूनी सोलह और एक सत्रह, एक सौ छिहत्तर में गुणा हो जाएगा बानवे का। चलिए यहीं पे बानवे का आपस में इन दोनों का सरल विधि से गुणा कर लेते हैं तो क्या होगा, छः दूनी बारह हासिल किया जाएगी एक, और सात दूनी चौदह और एक पंद्रह हासिल किया जाएगी, फिर एक दो एकम दो और एक तीन हो जाएगा, यहाँ कट्टिस हो जाएगी, नौ छः हो जाएगा चौवन का चार हासिल किया जाएगी पाँच, नौ सात तिरसठ, तिरसठ और पाँच तिरसठ से हो जाएगा चौंसठ, पैंसठ, छियासठ, सड़सठ, अड़सठ, अड़सठ का हो जाएगा आठ, हासिल की हो जाएगी छः, नौ एकम नौ और नौ और छः पंद्रह। चलिए इसको जोड़ दीजिए जल्द से जल्द, तो यहाँ हो जाएगा दो, पाँच और चार हो जाएगा नौ, आठ और तीन हो जाएगा ग्यारह और एक जो बचा यहाँ जुड़ जाएगा तो पंद्रह और एक सोलह, तो यहाँ आंसर आपका आ जाएगा सोलह हज़ार एक सौ बानवे रुपये। ये इसका होगा खरीद मूल्य। तो देखा दोस्तों आपने इस टाइप, इन टाइप के सवालों को आप कितने आसानी से इस सरल ट्रिक से या इस ट्रिक को आप फॉर्मूले के रूप में लिख के भी याद कर सकते हैं, तो आपके ये सवाल जल्द से जल्द इनके आंसर निकाल सकते हैं। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.